अब हम आपको ब्यूटेन के आन्विक सूत्र यानि मॉलेकिला फॉर्मूला से मिलवाते हैं और आप इसका सन्रचनात्मक सूत्र लिखते हैं C4H10 का सन्रचनात्मक सूत्र है यहां सभी कार्बन परमानू सीधी श्रंखला में जुड़े हुए है अब मैं आपसे प्रश्न पूछता हूँ जरा बताईए क्या एक आन्विक सूत्र का एक ही सन्रचनात्मक सूत्र होता है या फिर यूँ कहिए कि क्या हम एक आन्विक सूत्र की दो या दो से अधिक सन्रचना बना सकते हैं सोची सोचीए चलिए हम इसे करके देखते हैं C4H10 की क्या कोई दूसरी संभव सनरचना हो सकती है जब हम एक कार्बन की इस्थिती को बदल दें और उसे मथ्य कार्बन में लगा दें तो हमें 20 सनरचना मिलती है और ये शाकित श्रंकला वाली सनरचना है यहां आणविक सूत्र तो समान है लेकिन सनरचनाए भिन भिन है समान आणविक सूत्र लेकिन विभिन सनरचनाओ वाले ऐसे योगिक सनरचनात्माक समाविव यानि आईसोमर्स कहलाते है झाले